नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dev gk tricks में। तो दोस्तों, हम लोग यहाँ पर हमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस्ट लगाएंगे, जहाँ पर आपके 60 महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और यहाँ पर हमने प्लेलिस्ट बना दिया है, वहाँ पर आपके सभी वीडियो देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर जितने बच्चे जुड़ चुके हैं सभी बच्चे वीडियो लाइक कर दें, शेयर भी कर दें और जो नए बच्चे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं और आज के टेस्ट में देखना है कि आप लोगों को कितने यहाँ पर स्कोर जा सकता है। चलिए, आपका पहला प्रश्न आपसे कह रहा है कि ऐ के उच्चारण में यहाँ पर आपको खाली स्थान भरना है और यहाँ पर भी बताना है। जो आपका ऐ है तो ऐ के उच्चारण स्थान में कौन कौन से अर्थात किसकी सहायता ली जाती है। चलिए, वन का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो याद रखिए कि ऐ के उच्चारण स्थान में जो हम लोग कंठ और तालुक की सहायता लेते हैं। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर सी सही हो जाएगा, जिसका जवाब सी आ रहा है बिल्कुल सही है। ऐ के उच्चारण में कंठ और तालु की लेते हैं, अर्थात कंठ यहाँ होगा और तालु यहाँ पर होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा है, ई ई चा छा जा झा इया आदि का उच्चारण स्थान किससे होता है? टू का जवाब दीजिए यहाँ पर। इसका जो हम लोग लेते हैं अर्थात उच्चारण जो होता है किससे होता है? तो टू का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर, आपके तालव्य से होता है। किससे होता है? तालव्य से होता है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द का चयन करना है। यहाँ पर आपका अनुग्रहित लिखा है और जो अनुग्रहित लिखा है सही किस प्रकार से लिखा जाता है। चलिए यहाँ पर जवाब आपका सही हो जाएगा ऑप्शन राइट, यहाँ पर बी नंबर अनुग्रहित इस प्रकार से आपका लिखते हैं। ठीक है, अनुग्रहित ऑप्शन आपका बी हो जाएगा। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि शब्द की वर्तनी अशुद्ध है। यहाँ पर अशुद्ध वर्तनी पूछा है और अशुद्ध वर्तनी जो आपकी हो जाएगी आपकी कौन सी हो जाएगी? सही जो आपकी कह सकते हैं अशुद्ध वर्तनी है वो आपकी है छिद्रान्वेषी। ठीक है, छिद्रान्वेषी में जो आपका ये वाला सा है ना, यहाँ पर आपका ये वाला सा आपका बनता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको सही किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वा का उच्चारण स्थान है। वा का उच्चारण स्थान क्या है भाई? फाइव का जवाब क्या हो जाएगा? तो भाई वा का उच्चारण स्थान हो जाएगा दंतोष्ठ। क्या हो जाएगा? दंत धन ओष्ठ। ऑप्शन ऑप्शन राइट आपका सी दंतोष्ठ हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा है। चलिए यहाँ पर जाति आपको बताना है और जाति यहाँ पर आपकी कौन सी हो जाएगी। सिक्स का जवाब दीजिए।
आपका हंड्रेड परसेंट शुद्ध है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गाय कौन सी संज्ञा है? गाय कौन सी संज्ञा है? सेवन के जवाब दीजिए। तो गाय आपकी हो जाएगा, गाय आपकी हो जाएगी ऑप्शन राइट, यहाँ पर ऑप्शन बी आपकी जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा। अगला है कि हम ताजमहल देखने जाएंगे, रेखांकित पद बताइए। यहाँ पर आपका हम, हम शब्द जो आपका है ये आपका है क्या? यहाँ पर क्या है भाई? तो हम यहाँ पर आपका है वो पुरुषवाचक सर्वनाम का काम कर रहा है और ये आपका कह सकते हैं उत्तम पुरुष का आपका सर्वनाम है, ठीक है। तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, पुरुषवाचक सर्वनाम आपका यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा, कौन पुरुषवाचक सर्वनाम है? कौन पुरुषवाचक सर्वनाम है? नाइन का जवाब क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर नाइन का सही जवाब दीजिए। तो देख सकते हैं आपका नाइन का ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा वो आपका ए हो जाएगा, तू। तू जो आपका है ये पुरुषवाचक सर्वनाम है, जबकि कोई आपका जो है अनिश्चित वाचक सर्वनाम, क्या जो आपका है प्रश्नवाचक है और जो है वो आपका संबंधवाचक है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द विशेषण है? कौन सा शब्द विशेषण है? दस का जवाब दीजिए। चलिए दस का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका डी, यहाँ पर अनुशासित, ठीक है। अनुशासित आपका जो है ये आपका विशेषण है, ठीक है। अन्य जो आपके हैं वो आपकी संज्ञा का काम करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसा काम वैसा दाम में जैसा किस व्याकरणात्मक कोटि का है? जैसा जो शब्द है वो किस प्रकार का है? जैसे को हम बोलेंगे कि ये आपका यहाँ पर विशेषण हो जाएगा, ठीक है। ग्यारह का ऑप्शन आपका ए हो जाएगा। ये आपको कह सकते हैं संज्ञा सर्वनाम की विशेषता का बोध हो उसे हम लोग विशेषण करा कहते हैं, ठीक है। तो जैसा आपका यहाँ पर विशेषण का काम करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विराम चिन्हों की दृष्टि से कौन सा वाक्य शुद्ध है? कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो देखते हैं यहाँ पर आपका शुद्ध वाक्य होगा कि सभी एक साथ चिल्ला उठे हम भी चलेंगे, हम भी चलेंगे, कॉमा नहीं लगा है भाई। यहाँ पर जो आपका आंसर आपका देखिए बी नंबर है कि सभी एक साथ चिल्ला उठे, फिर इसके बाद आपको थोड़ा रुकना पड़ेगा जो कि कॉमा लगा है, हम भी चलेंगे, ये आपका राइट आंसर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? क्रिया के मूल रूप को क्या कहते हैं? तेरह का ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर, क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? धातु बोलते हैं। ऑप्शन राइट आपका सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिंग की दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा है? बताइए लिंग की दृष्टि से शुद्ध वाक्य कौन सा हो जाएगा? चौदह का जवाब। चलिए यहाँ पर लिंग की दृष्टि से शुद्ध वाक्य जो आपका हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट यहाँ पर बी, आपकी नाक कट गई। ऑप्शन बी आपकी नाक कट गई। देखो मेरा पुस्तक अच्छा है नहीं होता है, मेरी पुस्तक अच्छी है ना, तो कहीं ना कहीं गलती है, तो बी नंबर आपका सही है, मेरी नाक कट गई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला है कि जो शब्द क्रिया की विशेषता बताएं उसे क्या कहते हैं? जो शब्द क्रिया की विशेषता बताएं उसे क्या कहते हैं? पंद्रह का जवाब क्या हो जाएगा?
तो पंद्रह का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा, ऑप्शन राइट आपका ए, उसे हम बोलते हैं क्रिया विशेषण, ठीक है, क्या बोलते हैं? क्रिया विशेषण बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि वह एक सप्ताह बाद आएगा, वह एक सप्ताह बाद आएगा, इस वाक्य में कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? चलिए क्रिया विशेषण आपसे पूछा है यहाँ पर, सोलह नंबर का जवाब दीजिए। तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा आपका बाद हो जाएगा भाई, क्या हो जाएगा यहाँ पर? आपका बाद हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि बिल्ली शब्द का पुल्लिंग क्या होगा? बिल्ली का बताइए भाई, बिल्ली का पुल्लिंग क्या होता है? सत्रह का बताइए बिल्ली, तो बिल्ली का पुल्लिंग होता है बिलाव, क्या होता है भाई? सत्रह का ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, बिल्ली का होता है बिलाव होता है, क्या होता है? बिलाव होता है, ठीक है। चलिए अगला जवाब है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है? चलिए अठारह का जवाब दीजिए, अशुद्ध वाक्य आपके यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? अशुद्ध वाक्य अठारह का जवाब। चलिए कह रहा आपसे यहाँ पर जो कि ऑप्शन आपका ए है, वे वापिस लौट आए, वे वापिस लौट आए। तो यहाँ पर वे लौट आए, भाई जब लौटना है और वापस है दोनों एक एक साथ यूज नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए यहाँ पर आपका हो जाएगा कि वे लौट आए, शुद्ध इस प्रकार से होगा, अर्थात ये आपका गलती था, इसका जो शुद्ध हो जाएगा वे लौट आए, है ना, साथ में आपका वापस को इसमें वापस और लौट एक साथ नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दिया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही उत्तर चुनिए। अक्रांत था अक्रांत पुल्लिंग शब्दों को एकांत कर देने से वे स्त्रीलिंग हो जाते हैं। अच्छा दो बीस बी नंबर आपका है कि जाति बोधक शब्दों के अंतिम स्वर का लोप कर उन्हें कहीं इन और कहीं आइन प्रत्यय लगाकर स्त्रीलिंग बनाता है। तो यहाँ पर जो बात सही है, दोनों की ही पॉइंट आपकी बात सही था, ठीक है, ये दोनों ही पॉइंट आपके सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि मुझे आपके हस्ताक्षर चाहिए, इस वाक्य में हस्ताक्षर शब्द का बहुवचन बताइए। चलिए भी इसका जवाब दीजिए, हस्ताक्षर का बहुवचन क्या होता है? तो भाई याद रखिएगा हस्ताक्षर जो होते हैं हमेशा बहुवचन होता है, तो यहाँ पर आपको 100 परसेंट नित्य बहुवचन बताना है कि होता ही है ऑलरेडी, तो नित्य बहुवचन बताना है। देखो बहुवचन तो ऊपर भी लिखा है लेकिन नित्य अर्थात फोकस इस पर करवा रहा है, तो सी नंबर आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, नित्य पर करना है, ठीक है। अगला है कि वह काम बहुत ढंग से करते हैं, वाक्य का काल पहचानिए। वह काम बहुत ढंग से करते हैं, वाक्य का काल पहचानना है, इक्कीस का जवाब दीजिए। चलिए तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा, आपका कौन हो जाएगा? करते हैं अर्थात वर्तमान, अर्थात सामान्य वर्तमान काल की बात हो रही है ना, तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा, सामान्य वर्तमान काल। चलिए बाईस नंबर आपसे कह रहा है नीचे दिए गए वाक्यों में से शुद्ध वाक्य कौन सा हो जाएगा? बाईस का जवाब दीजिए, शुद्ध वाक्य आपका कौन सा हो जाएगा? चलिए यहाँ पर आपका शुद्ध वाक्य आपका देखते हैं, यहाँ पर शत्रु मैदान से दौड़ खड़ा हुआ नहीं, शत्रु मैदान से भाग खड़ा हुआ, ऑप्शन राइट आपका बी, ये आपका यहाँ पर कह रह सकते हैं कि सही आपका हो जाएगा, ठीक है। बाईस का ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि कुर्सी पर मास्टर जी बैठे हैं, इस वाक्य में कुर्सी शब्द किस कारक में है? कुर्सी कारक बताइए यहाँ पर, कुर्सी पर कुर्सी पर है ना तो इसके हिसाब से देखा जाए तो ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा? तो क्या हो जाएगा? अधिकरण में पर, है ना? तो अधिकार ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, क्योंकि होता है में कॉमा पर होता है इसका, ठीक है ना? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, चारपाई शब्द है, चारपाई शब्द है तो किस प्रकार का शब्द है भाई? चारपाई कैसे है? तो चारपाई आपका यहाँ पर हो जाएगा योग रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द हो जाए। चारपाई हुए शब्द होते हैं जिनका अर्थ, सॉरी कह सकते हैं योग रूढ़ शब्द होते हैं जिनका विशेष अर्थ होता है। चार पैर हैं जिसकी, उसे बोलते हैं हम चारपाई, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका ये आपका योग रूढ़ शब्द हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊन का तत्सम रूप बताइए, ऊन का तत्सम रूप बताना है। चलिए 25 का ऑप्शन राइट आपका क्या हो जाएगा? ऊन का तत्सम रूप आपका क्या हो जाएगा? तो ऊन का हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका 25 का डी हो जाएगा, ऊर्ण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऊर्ण हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि एक तत्सम शब्द है, 26 में पूछा है, एक तत्सम शब्द है, यहाँ पर कौन सा है? तो यहाँ पर 26 का ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी नंबर, डाकिनी, ठीक है। डाकिनी ये आपका कह सकते हैं, ये आपका जो तत्सम शब्द आपका यहाँ पर हो जाएगा। डाकिनी एक तत्सम है जिसका अर्थ होता है डाइन, ठीक है। इसका जो तद्भव होता है वो आपका डाइन होता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला पूछा गया है कि निम्न में से कौन सा शब्द तद्भव है? कौन सा शब्द तद्भव है? 27 जवाब दीजिए। चलिए यहाँ पर तद्भव शब्द आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन आपका डी, छत। छत यहाँ पर आपका क्या है भैया? तो छत आपके यहाँ पर क्या है? ये आपके यहाँ पर तद्भव है। क्या है भैया? तद्भव आपकी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आते हैं। क्वेश्चन आपसे अगला है कि निम्न से विदेशी शब्द कौन सा है? विदेशी शब्द कौन सा है? 28 के जवाब दीजिए। तो यहाँ पर विदेशी शब्द आपको पहचान में मिल गया होगा कि यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका जो बी नंबर है अमीर, ठीक है। अमीर ये आपका यहाँ पर क्या है? ये आपका विदेशी शब्द है, ठीक है, विदेशी शब्द है। अगला है प्रत्यय होता है, प्रत्यय होता है तो कहाँ पर होता है? 29 जवाब दीजिए। प्रत्यय कहाँ होता है? तो प्रत्यय एक शब्दांश है। सबसे पहली बात प्रत्यय क्या है? एक शब्दांश है जो शब्द के अंत में जुड़कर आपके अर्थ में विशेष परिवर्तन लाता है। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर ए हो जाएगा, प्रत्यय जो आपका है एक शब्दांश है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनभिज्ञ का विलोम बताइए। अनभिज्ञ का विलोम क्या होता है? तो अनभिज्ञ का विलोम हो जाएगा अभिज्ञ। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर बी हो जाएगा, अभिज्ञ हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? अभिज्ञ हो जाएगा। अगला है कि अपकार का उपकार से वही संबंध है जो आवाहन का संबंध है, अर्थात अपकार का उपकार होता है, आपको पता है कि विलोम है इसका, तो आवाहन का जो विलोम यहाँ पर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा विसर्जन। क्या हो जाएगा? विसर्जन। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा।
अगला है आँख का पर्यायवाची बताइए। बिल्कुल आपको अलग से दिख रहा है बत्तीसवें ऑप्शन आपका ए नंबर लोचन है ना। लोचन जो आपका है ये आपके लोचन, चक्षु, नयन, द्रग, नेत्र आपके होते हैं, आपके आँख के पर्यायवाची होते हैं, ठीक है। पावक में देख सकते हैं तो पावक में आगे अग्नि, अनल, पावक, धूमकेत आपके होते हैं। वसन में कपड़ा, चीर, पट, अंबर वस्त्र होता है। प्रभा में चमक, ज्योत, दीप्त, शोभा आदि होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आते हैं कि इनमें से कौन सा शब्द कृष्णा का पर्यायवाची है। कृष्णा का पर्यायवाची आपसे पूछा है। यहाँ पर देख सकते हैं ऑप्शन राइट आपका सी, जो आपका द्रौपदी है, द्रौपदी कृष्णा का पर्यायवाची शब्द है। और भी होते हैं जैसे आपके ध्रुवसुता हो गया, पंचाली हो गया, ज्ञानाशयी हो जाएगा, ये आपके यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गो का अर्थ नहीं है। गो का अर्थ नहीं है, चौंतीस जवाब दीजिए। तो यहाँ पर आपका गो शब्द का अर्थ गाय, नदी, इंद्री, माता, वाणी, पृथ्वी, चंद्रमा, घोड़ा आदि है। यहाँ पर आपका गो का अर्थ गज नहीं होता है, ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा, ठीक है, गज नहीं होता है। अगला है असक्त का अर्थ, यहाँ पर आपको खाली स्थान बनना है। असक्त का अर्थ आपको बताना है जो कि समरूपी भिन्नार्थक शब्द है। तो पैंतीस का ऑप्शन राइट आपको यहाँ पर बी, कि असक्त का अर्थ विरक्त होता है, परंतु असक्त का अर्थ शक्ति विहीन होता है। ये समरूपी भिन्नार्थक शब्द अर्थात दोनों ही आपके कह सकते हैं समरूपी भिन्नार्थक हैं, ठीक है। अगला है कि जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसके लिए सही शब्द बताइए। छत्तीस का सही जवाब बताइए, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसे अप्रमेय बोलते हैं। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, अप्रमेय बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अप्रमेय बोलते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो पहले कभी ना हुआ हो, जो पहले कभी ना हुआ हो उसे क्या कहते हैं? सैंतीस का जवाब दीजिए। तो सैंतीस का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, अभूतपूर्व। क्या हो जाएगा? अभूतपूर्व हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि दिए गए चार वाक्यों में से एक हिंदी व्याकरण वाक्य रचना के अनुसार शुद्ध नहीं है, सही विकल्प का चुनाव करें। अड़तीस का सही जवाब दीजिए यहाँ पर। तो अड़तीस का सही जवाब क्या हो जाएगा? चलिए यहाँ पर देखते हैं शुद्ध नहीं है तो हम तो आज भी उसका इंतजार कर रहे हैं। अच्छा, वहाँ आज तक कोई नहीं गया। अच्छा, जल्दी करो, आठ बजने को सिर्फ दस मिनट हैं। यहाँ पर सी नंबर आपका थोड़ा सा डिस्टर्ब है, ठीक है, यहाँ पर अड़तीस वाले में। और देखा जाए कि यहाँ पर हो जाएगा आठ बजने में सिर्फ दस मिनट हैं, आठ बजने में, इस प्रकार से शुद्ध होना चाहिए था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपका दिया है यहाँ पर जो संधि विच्छेद करना है, भूधर्व का संधि विच्छेद बताइए। भूधर्व का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा? तो इसका हो जाएगा भूधन ऊर्ध्व, ये वाला आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी, ठीक है, भूधन ऊर्ध्व हो जाएगा। उनतालीस का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, ठीक है। इसमें दीर्घ स्वर संधि आपका यहाँ पर प्रयोग किया गया है, भाई विसर्ग मत लगाइएगा, ठीक है। चलिए, द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है? द्वंद्व समास में कौन सा पद प्रधान होता है? चालीस का जवाब दीजिए।
तो भाई बिल्कुल इजी क्वेश्चन आपके लिए है, बिल्कुल सही है, जवाब बिल्कुल सही है। दोनों पद आपके यहाँ पर क्या होते हैं, प्रधान होते हैं, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। चलिए इकतालीस का जवाब देना है, इकतालीस जवाब का आपका दिया है कि कौन सा अधिकरण तत्पुरुष समास नहीं है। अधिकरण तत्पुरुष समास आपका नहीं है, आपको बताना है, इकतालीस जवाब दीजिए। तो अधिकरण तत्पुरुष समास यहाँ पर आप कह सकते हैं कि पुरुषोत्तम हो गया, देशाटन हो गया, कुलश्रेष्ठ हो गया। यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा डी नंबर, धर्म भ्रष्ट, धर्म से भ्रष्ट ये आपका कह सकते हैं अपादान में आ जाएगा, ठीक है, अपादान में आपका आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बयालीस नंबर, निम्न में से मिश्र वाक्य बताइए। मिश्र वाक्य आपसे पूछा है और मिश्र वाक्य में कुछ आपकी पहचान होती है, ज्यों त्यों वगैरह होती है, होती है ना। तो यहाँ पर आपका जो ज्यों ही वह घर से निकला वर्षा होने लगी, ऑप्शन डी ये आपका मिश्र वाक्य आपका हो जाएगा, ठीक है, डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्न वाक्यों में से शुद्ध वाक्य पहचानिए, तैंतालीस के जवाब। तो शुद्ध वाक्य जो आपका हो जाएगा यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? चलिए यहाँ पर तैंतालीस का ऑप्शन राइट देखते हैं। आपका आसमान को घने बादल छाए हुए हैं, आसमान पर घने बादल छाए हुए हैं, आसमान से घने बादल छाए हुए हैं, आसमान में, हाँ ऑप्शन आपका यहाँ पर डी सही हो जाएगा। आसमान में, में शब्द आपका होगा, आसमान में घने बादल छाए हुए हैं, ऑप्शन राइट आपका तैंतालीस का यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा, ठीक है, में शब्द लगेगा। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है, चवालीस के जवाब दीजिए। शुद्ध वाक्य जो आपका हो जाएगा कौन सा हो जाएगा? चलते हैं यहाँ पर देखते हैं इसका जवाब आ रहा है। चलिए चवालीस का ऑप्शन राइट आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा, देखते हैं, मैंने पार्टी में आठ दस रसगुल्ला खाया, प्रेम का मूल्य आंका नहीं जा सकता, इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा, ठीक है भैया। मैंने पार्टी में आठ दस रसगुल्ले खाए, ये होना चाहिए था, खाया नहीं होना चाहिए था, ठीक है, और इसमें ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला है कि प्रश्न में प्रयुक्त रस के लिए सही विकल्प चुनिए। हे खग मृग मधुकर सैनी तुम देखी सीता मृगनयनी, इसका तो आप लोग जानते हैं, बहुत पहले से हाई स्कूल में आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पर आपका राइट आपका जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका डी हो जाएगा। वियोग श्रृंगार आपका यहाँ पर प्रयोग हुआ है, ठीक है। इसमें भगवान राम सीता के वियोग में दुखी होकर जंगल में पशु पक्षियों से कह सकते हैं सीता के आपके विषय में पूछते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे अगला है कि मात्रा क्रम की दृष्टि से दोहा के ठीक विपरीत पड़ने वाले छंद का नाम बताइए। तो भाई दोहा का विपरीत हमने आपको बहुत बार रटाया होगा कि दोहे का जो विपरीत होता है वो आपका सोरठा होता है, ठीक है। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा सोरठा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो दिया गया है यहाँ पर आपको इंग्लिश से हिंदी दिया गया है, ठीक है। अगर आती है तो ज़रूर यहाँ पर कह सकते हैं आप प्रयास करिए, नहीं तो आप एग्जाम में स्किप भी कर सकते हैं, एक प्रश्न की वजह से गलती मत करना, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो दिया है authorisation letter with specimen signature of the bearers, यहाँ पर इसका हिंदी अनुवाद क्या हो जाएगा सैंतालीस।
तो इसका हिंदी हो जाएगा ऑप्शन ए कि वाहक के नमूना हस्ताक्षर वाला प्राधिकरण पत्र, ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका अगला है, ले चला साथ मैं तुझे कनक ज्यों भिक्षुक ले स्वर्ण झनक में, यहाँ पर अलंकार बताइए। ले चला साथ मैं तुझे कनक जो भिक्षुक लेकर स्वर्ण झनक में, अलंकार आपको बताना है अड़तालीस में। तो यहाँ पर आपका जवाब आपको कुछ मिल चुका है, ज्यों ज्यों मिल गया है ना, कि आपने पढ़ा होगा जन जानो मन ऐसे है ना। तो यहाँ पर आपको जो आपका हो जाएगा भाई अड़तालीस का ऑप्शन, ये आपका यहाँ पर बी हो जाएगा उत्प्रेक्षा अलंकार। ठीक है, आपके जन जानो आपके होता है जन जानो मन मानो ज्यों, ऐसे होते हैं, ये आपका बी हो जाएगा। अगला है कि उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े में अलंकार। उसी तपस्वी से लंबे थे देवदार दो चार खड़े में अलंकार बताइए। तो उनचास का जवाब क्या हो जाएगा? तो भाई उनचास का ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर प्रतीप अलंकार। ठीक है, रट लीजिए, दो तीन क्वेश्चन आपके हैं। तो यहाँ पर प्रतीप का अर्थ होता है उल्टा, अर्थात जहाँ पर प्रसिद्ध आपका उपमान को उपमेय बना दिया जाए वहाँ पर आपका प्रतीप अलंकार होता है। और वाक्य में आपको दिख रहा है कि प्रसिद्ध उपमान जो कि देवदार को उपमेय और उपमेय जो आपको है वो आपके तपस्वी को उपमान मानकर वर्णन किया गया है। अगला है कि अंजर पंजर ढीले करना मुहावरे का अर्थ बताइए। अंजर पंजर ढीले करना, तो भाई अंजर पंजर ढीले करना अर्थात आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, बुरी तरह यहाँ पर मारना। ठीक है, सी नंबर आपका सही हो जाएगा। अगला है निम्नलिखित में से मुहावरा कौन सा है? मुहावरा आपसे पूछा है और मुहावरा जो आपका हो जाएगा ऑप्शन राइट कौन सा हो जाएगा? हमने आपको बताया था कि मुहावरा में लास्ट में ना होता है 99% और दांत खट्टे करना ये आपको यहाँ पर मुहावरा हो जाएगा। इक्यावन का ऑप्शन राइट आपका बी हो जाएगा मुहावरा। आपको बताया मुहावरा लोकोक्ति में यही आपका डिफरेंस होता है, लास्ट में ना आपको शब्द देखने को मिला है। अगला है कि यहाँ पर आपका जो लोकोक्ति का सही अर्थ आपका है कि आगे कुआँ पीछे खाई, इसको बताइए सही जवाब क्या हो जाएगा बावन में। तो आगे कुआँ पीछे खाई, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन आपका ए हो जाएगा दोनों ओर विपत्ति होना। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा दोनों ओर विपत्ति होना। अगला है कि किसी अधिकारी को पत्र लिखना हो तो संबोधन किया जाता है। अगर किसी अधिकारी को पत्र लिखना है तो भाई क्या संबोधन आप देंगे? तिरपन का जवाब दीजिए। तो यहाँ पर आपका तिरपन का सही जवाब हो जाएगा आपका ए नंबर माननीय महोदय जी। ठीक है, ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। ठीक है, अगला यहाँ पर गद्यांश है और गद्यांश को हम लोग स्किप करते हैं, आते हैं आपके टेस्ट में और गद्यांश को हम बता देंगे, परेशान मत होइए क्योंकि जो नए बच्चे जुड़ रहे हैं तो कह रहे हैं सर जी गद्यांश जरूर बताते चलिए। तो गद्यांश को बताने में थोड़ा समय ज़रूर लगेगा, लेकिन पिछले वीडियो अगर देख लिए होते हैं तो आप हो सकता है कि दिक्कतें आपको ना आए। ठीक है, एग्जाम के समय आप ज़रूर बताते हैं। और चलिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया है कि निम्नलिखित बोलियों में पूर्वी हिंदी की बोली नहीं है। पूर्वी हिंदी की बोली आपकी कौन सी नहीं है? यहाँ पर सत्तावन के जवाब दीजिए। तो भाई यहाँ पर आप देख सकते हैं पूर्वी हिंदी में अवधी होती है, छत्तीसगढ़ी होती है, बघेली होती है, अर्थात एबीसी वाली ट्रिक है ना, बिल्कुल सही है। सी नंबर आपका भोजपुरी आपकी कह सकते हैं पूर्वी हिंदी में आपकी नहीं आती है। चलिए अट्ठावन का जवाब पूछा गया है कि पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया था?
पंजाब में हिंदी का प्रचार किसने किया था? अट्ठावन का जवाब दीजिए। चलिए अट्ठावन का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका बी, यहाँ पर आपके श्रद्धा राम फिल्लौरी, ठीक है, ऑप्शन आपका बी श्रद्धा राम फिल्लौरी ने पंजाब में हिंदी का प्रचार किया था। फिफ्टी नाइन का जवाब देना है कि निम्नलिखित में से किस मुसलमान कवि की रचना प्रेम चिंगारी है? प्रेम चिंगारी पूछा है भाई, प्रेम पच्चीसी मत बोल देना, ठीक है, प्रेम चिंगारी। तो उनसठ का ऑप्शन राइट यहाँ पर जवाब हो जाएगा डी नंबर, ये है आपके नजफ अली। कौन है आपके? ये आपके नजफ अली हैं। ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन कि एक दिन बैठे बैठे यह बात अपने ध्यान में चढ़ी कि कोई कहानी ऐसी कहिए कि जिसमें हिंदवी छुट और किसी बोली का पुट ना मिले, पंक्ति किस लेखक की है? ये जो पंक्ति है ये किसने लिखा है? रट लीजिए, ये क्वेश्चन आपका आया भी है, कई बार आया है। साठ का जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट बी आपके मुंशी ईसा अल्लाह खा, ठीक है, ये आपका जवाब यहाँ पर आपका सही हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आप लोगों ने साठ प्रश्न में कितना स्कोर किया है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, और जिन बच्चों ने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है तो भाई प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिए। ठीक है, तो हम लोग मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।